Hello viewers, the topic for today's video is to introduce you people with an application which is used to convert your speech into the text. Your speech may be related to some of your notes, some of your dictations or something else which you want to convert into the typing material. जी तो दोस्तों आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपके साथ एक ऐसी application को शेयर करने जा रहा हूँ जो बेसिकली आपकी वॉइस को सुनते हुए उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करती है। आइदर आप English में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं या और जो मुख्तलिफ़ ऑप्शंस इसमें मौजूद हैं। तो मैं आज की वीडियो में आपको इस application के जितने भी फ़ीचर्स हैं उनके साथ इंट्रोड्यूस करवाऊंगा और आपको इसकी तमाम जो फ़ीचर्स हैं वो बताऊंगा कि किस तरह से आपने इस application को एफिशिएंटली यूज़ करना है। ये एक बहुत ही मुफीद application है, इसको आप फाइवर गिग के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं कि अगर आपको कोई बंदा कहता है कि आप एक बुक है उसको कंप्लीट टाइप करके दें तो आप सिंपली इस application को रन करें और उस बुक को रीड करना शुरू कर दें। जैसे जैसे आप रीड करेंगे तो आपकी आवाज़ को सुनते हुए ये application जो है उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देगी। उसके बाद आप उस तमाम मटेरियल को उठा के आप उसकी जो है बुक कंपाइल कर सकते हैं। तो अभी चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ के देखते हैं कि किस तरह से हमने इस application को यूज़ करना है। जी व्यूवर्स, अभी हम यहाँ इस application का कंप्लीट टूर लेते हैं और देखते हैं कि इसके ऑप्शंस को हमने कैसे यूज़ करना है। यहाँ पर एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि इसमें थोड़ा सा डिले आता है। जब आप बोलते हैं तो वो तकरीबन एक सेकंड या उससे कुछ टाइम जो है वो लेता है और उस आपकी वॉइस को प्रोसेस करने के बाद वो आपके सामने डिस्प्ले करता है। तो इसलिए वीडियो बनाते वक्त मुझे थोड़ा सा इसको पास देना पड़ता है ताकि मेरी आवाज़ जो है वो प्रोसेस होकर टेक्स्ट में आपके सामने शो हो सके। तो ये मैं एक बिफोर टाइम में आपसे सॉरी कर रहा हूँ कि आपको थोड़ा सा इसको बर्दाश्त करना पड़ेगा। जी व्यूवर्स, स्पीच से टेक्स्ट conversion के लिए बहुत सी एप्लीकेशंस अवेलेबल हैं, ऑफलाइन भी online भी, और ये ऑप्शन जो है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 में भी अवेलेबल है। लेकिन मैंने Speechtexter की जो वेबसाइट है उसको यूज़ किया है, उसकी वजह यह है कि इसके फ़ीचर्स बहुत अच्छे हैं, बहुत सिंपल है। जो भी ऑप्शंस हैं, जो भी फ़ीचर्स इसके हैं वो आपके सामने एक लाइन में अवेलेबल हैं, आप उनको ईज़िली यूज़ कर सकते हैं। मोर ओवर इसकी जो स्पीच से टेक्स्ट में conversion है वो बहुत अच्छी है। जैसे ही आप बोलते हैं साथ साथ ये कन्वर्ट करता रहता है। अगर हम इसके बरक्स दूसरी डिफरेंट वेबसाइट्स को देखें तो उसमें आपको कभी माइक को प्रेस करना पड़ेगा, फिर आप एक सांस में जितना जुमला या फ़िक्रा बोलेंगे उसको वो कन्वर्ट करेगा। तो इस तरह की कुछ चीज़ें देखते हुए मैंने Speechtexter की जो है वो सिलेक्शन की है। आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। अगर आपको बेहतर लगे कि कोई और ऐसी application है जो बेहतर conversion कर सकती है तो आप काइंडली कमेंट्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा।
तो अभी हम देखते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पर इसकी एक ऑप्शन है अबाउट की। जैसे ही आप अबाउट पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस application के जितने भी फीचर्स हैं वो आ जाएंगे और नीचे आप देख सकते हैं कि स्पीच टेक्स्ट के बारे में यह है कि ये किसके लिए, कौन इसको यूज़ कर सकता है, इसके फीचर्स हैं और साथ साथ इसकी सपोर्टेड languages हैं। इसके साथ अगर हम हेल्प पे क्लिक करें तो वहाँ पर आपको बताएंगे कि किस तरह से आपने इस application को रन करना है, माइक को कैसे अलाउ करना है, ब्राउज़र कौन सा यूज़ करना है और इसके अलावा आपने languages कैसे यूज़ करनी है। तो अभी हम सबसे पहले देखते हैं कि इस application को हमने जब रन करना है तो हमें माइक की सेटिंग जो है वो कैसे करनी है। जब आप इस application को इंस्टॉल करके स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो ये आपसे सबसे पहले माइक के लिए परमिशन मांगेगा। तो मैंने चूँकि इसको ऑलरेडी रन किया हुआ है तो इसने माइक की जो परमिशन थी वो मुझसे ऑलरेडी इसने परमिट करवाई थी। अभी हम देखते हैं कि वो अलाउ होगा। उसके लिए आप इस लॉक के ऊपर आके क्लिक करें तो आप देखेंगे कि यहाँ पर माइक्रोफोन है और उसके सामने अलाउ लिखा हुआ है। अगर आप इसको अलाउ नहीं करना चाहते, ब्लॉक करना चाहते हैं या डिफ़ॉल्ट रखना चाहते हैं तो आप सेटिंग चेंज कर सकते हैं। ठीक है जी, मेरा भी पहले ये ब्लॉक था, लेकिन जब इसने application ने अलाउ की परमिशन ली तो मैंने परमिशन दे दी, तो इसकी वजह से यहाँ पर अलाउ शो हो रहा है। ये आपको अलाउ करना होगा, अदरवाइज़ आपकी रिकॉर्डिंग नहीं होगी। इसके अलावा हमें इस application को सबसे पहले स्टार्ट करना पड़ता है। जब भी हम कुछ बोल के उसको टेक्स्ट की फॉर्म में लाना चाहेंगे तो हमें सबसे पहले application को स्टार्ट करना होगा। तो अभी हम देखते हैं कि स्टार्ट और स्टॉप के लिए आप स्केप की की को भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसको स्टार्ट करते हैं और साथ ही English में मैं कुछ बोल के आपको टाइप करके दिखाता हूँ। हेलो डियर जी, जैसे मैंने स्टार्ट किया और उसके साथ ही मैंने देखा कि यहाँ पर एक हमारे कर्सर जो है वो राउंड कर रहा है, सर्कल बना हुआ है। तो इसका मतलब है कि application रेडी है मेरी आवाज़ को सुनने के लिए। तो मैंने जैसे ही कोई वर्ड बोला है तो उसने यहाँ पर इसको टेक्स्ट की फॉर्म में ट्रांसफ़र कर दिया है। अभी मैं यहाँ पर इसको दोबारा से स्टार्ट करता हूँ। How are you? I hope you found this application very beneficial, specially for the people who works online. ठीक है दोस्तों, कहीं कहीं पे आप महसूस करेंगे कि जो हम बोलते हैं उसको वो किसी और फॉर्म में जो है वो कन्वर्ट कर देता है, किसी और वर्ड के साथ चेंज कर सकता है। तो उसमें आप उस वर्ड को यहाँ पर डिलीट कर सकते हैं और उसी पॉइंट पे आके आप दोबारा से बोल सकते हैं। जैसे कि अभी यहाँ पर दो वर्ड जो थे वो उसने मिसस्पेल कर दिए थे, मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई एक, मतलब फिर भी वो application है तो उसने उसको चेंज कर दिया है। हम उनको दोबारा जो है वो स्पीक आउट कर सकते हैं और दोबारा से अपनी जो टेक्स्ट है उसको कंप्लीट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर हमारे पास क्लियर की एक ऑप्शन है। अगर हम यहाँ पर इस क्लियर को क्लिक करेंगे तो जो भी हमने राइटिंग की है वो तमाम क्लियर हो जाएगी, मतलब वो सारी डिलीट हो जाएगी, हमारा पेज बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, जैसा कि भी हम इसको क्लियर करते हैं। जी, इसके बाद अगर हम देखते हैं ऑप्शन तो यहाँ पर कॉपी ऑल टेक्स्ट की ऑप्शन है। उसके साथ ही अंडू और रीडू की ऑप्शन है। जैसे हम अंडू करेंगे तो हमारे जितने भी पुराने जो हमने टास्क किए थे वो वापस आ जाएंगे। इसके अलावा हम देखें तो यहाँ पर बोल्ड की, इटैलिक की और अंडरलाइन की ऑप्शंस हैं। ये वो ऑप्शन हैं जो कि हम अक्सर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ऑफिस या पावर पॉइंट वगैरह में यूज़ करते हैं, इनको हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। Let's suppose कि हमने यहाँ पर कुछ स्पीक करना है और उसको हमने अंडरलाइन शो करना है, तो हम यहाँ से अंडरलाइन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से स्टार्ट करेंगे और फिर यहाँ से हम उसको अंडरलाइन करेंगे। ठीक है जी, अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारी राइटिंग है वो अंडरलाइन आ रही है। यहाँ से इसको स्टॉप करते हैं। इसके अलावा आप जो वर्ड्स आप नोट कर रहे हैं यहाँ पर उनकी आप अलाइनमेंट कर सकते हैं। उसके अलावा फ़ॉन्ट साइज़ और टेक्स्ट साइज़ आप चेंज कर सकते हैं, स्टाइल चेंज कर सकते हैं, कलर चूज़ कर सकते हैं। Let's suppose हम यहाँ से ग्रीन कलर के जो टेक्स्ट हैं वो लिखना चाह रहे हैं, राइटिंग स्टाइल जो हम ग्रीन कलर में करना चाह रहे हैं, तो हम यहाँ पर ग्रीन कलर को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर स्टार्ट को क्लिक करते हैं। New paragraph, okay, just type in the red text, okay, sorry it was green, okay thanks. इसके अलावा अगर आप थीम को चेंज करना चाहते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट वैसे तो इसकी जो थीम है वो इस तरह से वाइट मोड में होती है, लेकिन अगर आप इसको डार्क मोड पसंद करते हैं तो आप डार्क मोड में भी कर सकते हैं। फिर इसके साथ साथ बुलेट्स हैं, कुछ नंबर्स हैं और फिर इसके साथ राइट टू लेफ़्ट या left to right typing style है। इसके साथ ही एक ऑप्शन है प्रिंटर की। अगर आपने जो भी यहाँ पर टाइप किया है आप उसको प्रिंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से उसको प्रिंट कर सकते हैं। अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ऑप्शन अवेलेबल है। दो ऑप्शन आपके पास हैं, डॉट टेक्स्ट और dot D O C. Text की फ़ाइल में आप ले सकते हैं या डॉक्यूमेंट की फ़ाइल में आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर हम देखें तो हमारे पास English और डिफरेंट जो लैंग्वेजेस हैं, जैसा कि हमने इसकी हेल्प के अंदर देखा था कि हमारे पास मल्टीपल लैंग्वेजेस की ऑप्शन मौजूद है, यहाँ पर हम लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। तो आप देखें कि यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शंस हैं आपके पास, बहुत सी ऑप्शंस आप चूज़ कर सकते हैं। और अगर आप फाइवर पे काम करना चाह रहे हैं, कोई गिग बनाना चाह रहे हैं तो आप गिग बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर English यूनाइटेड स्टेट्स रखा हुआ है। इसके अलावा टेक्स्ट ऑटो सेव की ऑप्शन है। अगर आप टेक्स्ट को ऑटो सेव करना चाहते हैं तो ऑटो सेव कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑप्शन जो है वो डिसेबल होती है, आपको इसको इनेबल करना होगा। डिक्शनरी इसकी इस टाइम ऑन है, ये बाय डिफ़ॉल्ट भी ऑन ही होती है। ये डिफ़ॉल्ट और कस्टम्स के कुछ ऑप्शंस हैं यहाँ पर। कस्टम में मैं अपनी मर्ज़ी से कोई कमांड तैयार कर सकता हूँ। जी, यहाँ से डिक्शनरी को ऑन करते हैं। कस्टम में आप देख लें कि यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन है कि आप अपनी मर्ज़ी से कोई कस्टमाइज़ कमांड जो है उनको तैयार कर सकते हैं। अगर कोई आपके पास ऑप्शन जो है वो डिफ़ॉल्ट में अवेलेबल नहीं है, लेकिन आप वो साइन यूज़ करना चाहते हैं या पंक्चुएशन यूज़ करना चाहते हैं तो आप उसको यहाँ पर तैयार कर सकते हैं। Let's suppose मैं यहाँ पर लिखता हूँ ब्रैकेट, ब्रैकेट लिखने के बाद मैं आगे दूसरी साइड पे जो है वो साइन दे सकता हूँ ब्रैकेट का। तो इस तरह से आप अपनी मर्ज़ी से डिफरेंट कमांड जो हैं उनको तैयार कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट में आपके पास ये तमाम पंक्चुएशंस जो हैं वो मौजूद हैं। इनमें से कोई भी पंक्चुएशन अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप जस्ट उसको स्पीक आउट करेंगे, आपको टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। आप जस्ट स्पीक करेंगे तो वो ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने डिस्प्ले कर दी जाएगी। जैसा कि अभी मैं आपको यहाँ पर लेट्स सपोज पीरियड है, फुल स्टॉप है या न्यू पैराग्राफ, ये तमाम चीज़ें मैं इनको अप्लाई करके आपको दिखाता हूँ। लेट स्टार्ट करते हैं यहाँ से। Full stop, new paragraph, what is the name of this channel, question mark, new paragraph, stick to learn. जी तो दोस्तों इस तरह से आप यहाँ पर पंक्चुएशन जो हैं उनको भी अप्लाई कर सकते हैं। अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं कुछ अल्फाज जो हैं, जो वर्ड्स हैं वो आपके अंडरलाइन हैं। वो अंडरलाइन होने की वजह ये है कि मैंने यहाँ पर एक application जो है, एक क्रोम एक्सटेंशन इंस्टॉल की है यहाँ पर ग्रामरली के नाम से। वो उन तमाम वर्ड्स को जो यहाँ पर लिखे हुए हैं उनकी ग्रामर चेक करता है और आपको वो हिंट देता है कि आपकी जो वर्ड्स हैं वो आप मिस स्पेल कर रहे हैं, तो आप उनको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रही है कि आप वर्क के ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा आप यहाँ पर अगर आप देखते हैं कि कोई वर्ड जो है वो एक्स्ट्रा है, आप उसको यहाँ पर डिलीट कर सकते हैं। तो मैं आपसे कहूँगा कि अगर आप Speechtexter पे काम कर रहे हैं तो आप साथ साथ गूगल क्रोम की जो एक्सटेंशन होगी ग्रामरली की, वो भी इंस्टॉल कर लें। ये फ्रीवेयर एक application, आप इसको इंस्टॉल करेंगे तो वो आपको एक अलहदा से फ़ायदा देगा कि आपके जितने भी वर्ड्स हैं उनकी वो ग्रामेटिकली और स्पेलिंग्स मिस्टेक जो हैं उनको भी साथ साथ आपको गाइड करता रहेगा। ठीक है जी दोस्तों, ये थी एक आज की एक वीडियो, एक ऐसी वीडियो जिसके थ्रू आप अपना फाइवर गिग बना सकते हैं और आप इससे अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी। मज़ीद वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।